दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। स्वागत है आप सबका एक बार फिर से Diploma Holders पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स की तरफ से Diploma और बी बी टेक वालों के लिए काफ़ी बड़ी भर्ती रहने वाली है। यहाँ पर आपकी टोटल 750 पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। फ्रेशर्स एलिजिबल हैं, आपकी डायरेक्ट भर्ती रहेगी, कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा, ना तो यहाँ पर कोई आपकी एग्जामिनेशन फ़ीस लगेगी। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। बाकी की जानकारी हम आगे के वीडियो में डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका एसके फाइनेंस लिमिटेड की तरफ से जारी किया गया है। इनकी तरफ से Diploma और बी बी टेक की लगभग सभी ब्रांचों के लिए 750 पोस्टों पर वैकेंसी निकाली गई है। अगर हम बात करें एसके फाइनेंस लिमिटेड की, तो ये एक most trusted non banking financial corporation है और भारत के 12 स्टेट में ये वर्क करती है। अगर आपने बी बी टेक या फिर Diploma किया है, आप 2019, 20, 21, 22 या फिर 2023 के पास आउट हैं, तो यहाँ पर आप लोगों के लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी रहने वाली है। और यहाँ पर इन्होंने एक चीज़ और मेंशन की है, अप्रेंटिस तो यहाँ पर आपकी रहेगी रहेगी, अगर आपकी ओवरऑल परफॉर्मेंस यहाँ पर अच्छी रहती है तो इनकी तरफ से आप लोगों को जॉब अपॉर्चुनिटी भी प्रोवाइड कराई जाएगी। पहली यहाँ पर आपकी रहने वाली है ग्रेजुएट अप्रेंटिस। यहाँ पर अगर आपने ग्रेजुएशन की है किसी भी डिसिप्लिन में, यहाँ पर बात हो गई नॉन टेक की, या फिर अगर आपने बी बी टेक किया है किसी भी डिसिप्लिन में, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। टोटल यहाँ पर आपकी 650 पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। मंथली स्टाइपेंड यहाँ पर आपको 9000 रुपये से लेकर 11000 रुपये प्रति मंथ मिलने वाला है। नेक्स्ट यहाँ पर आपकी रहने वाली है टेक्नीशियन अप्रेंटिस। अगर आपने Diploma किया है इंजीनियरिंग की किसी भी ब्रांच में, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। Diploma वालों के लिए टोटल यहाँ पर 100 पोस्टों पर वैकेंसी है और मंथली स्टाइपेंड यहाँ पर आपको 8000 रुपये से लेकर 10000 रुपये प्रति मंथ मिलने वाला है। बात करें आपके जॉब पोस्टिंग के बारे में, तो एसके फाइनेंस आपकी जो है वर्क करती है राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, चंडीगढ़ और कर्नाटक में। जब आप लोग यहाँ पर अपना फॉर्म अप्लाई करेंगे तो आपसे यहाँ पर प्रेफरेंस पूछा जाएगा। अगर आप इन स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आपको जो है अपनी नियरेस्ट लोकेशन का यहाँ पर प्रेफरेंस दे देना है। बात करें आपकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन के बारे में, अगर आपने बी बी टेक किया है किसी भी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी से, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। या फिर आपने Diploma किया है किसी भी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी से, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। बी बी टेक और Diploma आपका फुल टाइम में होना चाहिए। अगर आप 2019, 20, 21, 22 या फिर 2023 के पास आउट हैं तो यहाँ पर आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी रहने वाली है। और इसके साथ यहाँ पर आपको बताया है कि आपकी कोई भी पेंडिंग बैकलॉग नहीं होनी चाहिए। बात करें आपके अप्लाई प्रोसेस के बारे में, तो अप्लाई प्रोसेस यहाँ पर आपका ऑनलाइन रखा गया है। सबसे पहले आपको MHRD portal पर जाना है, वहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन कर लेना है। यहाँ पर आपको बताया है अगर आपकी परफॉर्मेंस जो है अच्छी रहती है तो इस कंपनी में आपके लिए जॉब अपॉर्चुनिटी भी अवेलेबल है। बात करें आपके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, तो सबसे पहले यहाँ पर आप लोगों को अप्लाई कर देना है। इसके बाद इनका जो भी शॉर्ट लिस्टिंग का क्राइटेरिया है उसके हिसाब से यहाँ पर आप लोगों को शॉर्ट लिस्ट करेंगे। और इंटरव्यू के बारे में आपको बताया है कि इंटरव्यू यहाँ पर आपका ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन हो सकता है। और इसके बाद में आपको यहाँ पर पोस्टिंग ऑफर प्रोवाइड किए जाएंगे। अब बात कर लेते हैं आपकी इंपॉर्टेंट डेटों के बारे में, तो फॉर्म ऑनलाइन होने आपके शुरू हो चुके हैं 21 जून से और लास्ट डेट यहाँ पर आपकी 31 जुलाई रहेगी। इंटरव्यू के समय आपको यहाँ पर कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेकर जाने होंगे, तो ये चीज़ भी यहाँ पर आप लोगों को मेंशन कर रखी है। सिर्फ यहाँ पर शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट को ही इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। बाकी अगर आपके कोई भी डाउट है, क्वेरी है, तो यहाँ पर इनके जो चीफ एचआर मैनेजर हैं उनकी ईमेल आईडी यहाँ पर प्रोवाइड की गई है, आप यहाँ पर इनसे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। अगर आपने बी बी टेक या फिर Diploma किया है किसी भी ब्रांच में, आप इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, आप यहाँ पर ज़रूर अप्लाई करिए। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सबका thank you, शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Civil Engineering के सबसे ज़्यादा जॉब्स अपडेट पाने के लिए चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें।